वो कहते हैं ना कि जब आप अपने पंक फेलाएंगे तभी तो आस्मान में उडान भर पाएंगे। पठान कोट में जन्मी दिव्या बच्पन से ही पाइलट बनना चाहती थी बारवी में ही उन्हें यूपी के इंदिरा गांधी राष्ट्री योडान एकाडमी में एडमेशन मिल गया था। पठानी लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। फिर उन्होंने स्कॉलर्शिप पाने के लिए कड़ी मेनत की और वो मिल गई। दिव्या की ट्रेनिंग दो साल बाद खत्म हुई और एर इंडिया में उन्हें जॉब मिल गई। इसके बाद दिव्या की लंदन और स्पेन में भी ट्रेनिंग हुई जहां उन्होंने बोईंग 737 और बोईंग 777 उड़ाया। दिव्या कहते हैं कि मुझे गर्व होता है कि भारत महिला पाइलटों की संख्या के मामले में दुनिया के विक्सित देशों से भी आगे है। भारत में लगभग 15% महिला पाइलटों हैं जबकि दुनिया भर में ये आकड़ा महज 5% है। उन्होंने युवा लड़के लड़कियों को संदेश देते हुए कहा कि आपके माता पिता ही आपकी सबसे बड़ी ताकत हैं। दुनिया में कड़ी मेहनत का कोई विकल्प नही हैं।